गराम एरा में एक लेक्टर जैप्रकाश मोर्या ने करोणा के तिन पॉजिटिव मरीज मिलने के बाद गाउं का निरिक्षिन किया है सभी गाम वासियों को सावधानी और सजक्ता रहने के लिए कहा गया है उन्होंने कहा कि गाम अभी अति संक्रमिज शेत्र रहेगा और यहां लोगों के आने जाने पर प्रतिबंद रहेगा उन्होंने कहा कि करियाना और मेडिकल दुकाने खूली रहेंगी मन्रेगा के कारिये बंद रखेंगे भीडभाड वाले स्थानों से सभी दूर रहेंगे संक्रमन के स्थानों को सेनिटाइज करते रहें ग्राव वासी अनुशासन बनाए रखें साथ वर्ष से अधिक बुजूर्ग छोटे बच्चे गर्भवती माताओं का विशेश दिहान रखने का अवशकता है किसी भी तरह की परिशानी होने पर ततकाल स्वास्ते विभाग को सुचित करे उन्होंने साथ वर्ष से अधिक के बुजूर्गों का ब्लड प्रेशर और डाइबेटिस चेक करने को कहा है उन्होंने सरपंच से काया कि गाउं में किसी को भी सर्दी खासी वुखार एवं सांस लेने में तकलीफ हो तो तुरं स्वास्ते विभाग को इसकी सुचना दे कलेक्टर ने अधिकारियों को संक्रमित मरीज के कांटेक्ट ट्रेसिंग सर्वे के लिए भी निर्देश दिये हैं पूलिस पैट्रोलिंग के लिए भी जूटी लगाने की निर्देश दिये गए क्लेक्टर मौर्य ने सामुदायक स्वास्ते केंदर सौमनी में गर्भुवती महिलाओं एवं महिलाओं के लिए क्वारिंटेन सिंटर बनाने के लिए केंदर कंडिक्षिन किया इस अवसर पर उनके साथ सहाय कलेक्टर लरिता अधित्य निलम मुखे चकित्सा एवं स्वास्ते अधिकाली डॉक्टर मिथिलेश चोदरी SDM रजनांद गाउ मुकेश रावतेई EDM सौरप मिश्रा उपस्थित रहे चतिसगर से स्टेट एड प्रनेगरवाल की रिपॉर्ट करता है झाल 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 झाल